एक घर में शादी का माहौल था। बेटी के निकाह के लिए परिवार वाले जोर शोर से तैयारियों में जुटे हुए थे। तय समय पर बारात पहुंची और बारातियों का जोरदार स्वागत किया गया। खाना पीना, नाच गाना और फिर निकाह भी हो गया। लेकिन तभी अचानक कुछ ऐसा हुआ कि शादी कराने वाला बिचौलिया ही बिगड़ गया और उसने पूरी बारात को बिना दुल्हन के ही वापस लौटा कर ले जाने का फरमान सुना दिया, जिससे पूरी शादी के माहौल में अफरा तफरी का माहौल बन गया। दरअसल मामला उत्तर प्रदेश के hapur जिले का है। यहाँ महज एक हजार रुपए के लिए एक शादी टूट गई और बारात वापस चली गई। दरअसल निकाह के बाद दुल्हन के परिवार ने बिचौलिया को एक हजार रुपए नहीं दिए। बस इस बात से नाराज होकर रिश्ता करवाने वाला बिचौलिया पूरी बारात को वापस लेकर जाने लगा। लेकिन मामला जैसे ही पुलिस को पता चला, पुलिस मौके पर पहुंच गई। पुलिस ने मौके पर ही दूल्हे और उसके परिजनों को पकड़ लिया। पुलिस ने दोनों पक्षों में समझौता करवाने की कोशिश की। यहां तक कि थाना प्रभारी नीरज कुमार ने ही कन्यादान की रस्म निभाकर बारात को विदा करवाया। दरअसल ये पूरा मामला गढ़मुक्तेश्वर थाना क्षेत्र के गांव पोपाई से सामने आया है। यहां रहने वाले सगीर की बेटी की शादी ग्रेटर नोएडा से तय हुई थी। शादी समारोह में निकाह के बाद विदाई की रस्में चल रही थी और इसी बीच बिचौलिया को एक हजार रुपए नहीं मिले, जिसके बाद वह आग बबूला हो गया। बिचौलिया ने दूल्हे पक्ष पर दबाव बनाकर बिना विदाई के ही बारात को वापस लौटाने लगा। ये देख लड़की वाले हैरान और परेशान हो गए। वह दूल्हा पक्ष के हाथ पैर जोड़ने लगे, लेकिन वह नहीं माने। और जैसे ही इस मामले की जानकारी गढ़मुक्तेश्वर इंस्पेक्टर नीरज कुमार को लगी, वह फौरन पुलिस को लेकर मौके पर पहुंचे और पुलिस ने दूल्हा और उसके परिजनों को पकड़ लिया, जिसके बाद दोनों पक्षों का समझौता बड़ी मुश्किल से हो सका। यहां तक कि निकाह की रस्म भी इंस्पेक्टर नीरज कुमार को निभानी पड़ी और जिसके बाद लड़की की विदाई हो सकी। वहीं ये पूरा मामला इलाके में अब चर्चा का विषय बना हुआ है।